कैसे हैं आफ सब आजह हम बात करेंगे आप्र के Namis OK submission procedure के बारे में प्रोसेस बोल लो या प्रोसेजर बोल लो बात चैरेकर के साथ मैं आपको इसके बारे में बता हूँगा थोड़ा बतों HEY कोशिश करा सब्सक्राइब करेंगी बारे में तो आज हम बात करेंगे आपके NIS के admission के procedure के बारे में, ठीक है, आपका procedure क्या होता है, NIS में admission लेने का, ठीक है, उसके बारे में कुछ detail है, कुछ topics है, कुछ चीजे हैं, जो आपको पता होनी चाहिए, अगर आप NIS के अंदर admission ले रहे हैं, admission लेते time, क्या-क्या चीजे ध्यान चीजे हैं, क्या procedure, official उनका procedure होता क्या है, इसके बारे में बात करेंगे, तो चलिए, start करते हैं, तो हम procedure की अगर हम बात करें, तो आपको सबसे पहले NIS की website पर admission लेने के लिए, NIS की website है, उस पर visit करना पड़ेगा, NIS की website का नाम लिखा हुआ है, नीचे link में, description में दे इसके बाद next पर आएगा आपका click on the procedure, proceed button, जैसे आप अपने पढ़ लेंगे instruction, तो instruction के बाद में आपने proceed button पर click करना है, फिर आपके लिए state select करने के लिए आएगा, आपको अपनी state select कर लेंगा, जो भी आपकी है, दिल्ली, दिल्ली हो गई, रियाना होगे, राजिस्तान हो bank account, passbook, और भी document है, पुरी list है वाद चेक कर लेना, इन में से कुछ भी हो, वो आप अपना उसके अंदर डाल सकते है, अधार कार्ट वगेरा, select कर लेना, आप जो चीज़ आपने ही हाँ select की है, आपको उसका number डालना है, ठीक है, आगर मानलो आपने अधार कार्ट लिए तो इसके बाद जैसे आप इस पर click करेंगे, तो application form for admission will be appear, मतलब आपका जो form है, जैसे आप इसको करेंगे, तो आपका form खुल करके आजाएगा एक front वाला, जैसे आप उस पर click करेंगे, और form खुल कर आजाएगा, तो उसके अंदर आपको पहले बरना है, the form is categorized into four sections, चार section में जो form है, उसको इन्होंने divide किया है, सब सब पहला section है basic detail का, basic detail means आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, माता का नाम, आपकी date of birth, वो चीज़ यह हो गई, फिर optional detail, जो चीज़े optional ने पूछे जाएगगी, study medium यह हो गया रहा, ठीक है, फिर subject selection, आपने एक बार आपने basic detail भर दी और optional detail भर दी, फिर आपको अपने subject select करने है, कितने subject आपको लेने है, कौन कौन से लेने है, ठीक है, last but not the least, आपका जो है, study center selection, इसमें थोड़ा ध्यान देना, अगर आप यह फिल कर रहे हो, तो study center वाले में, बल्कि सारे ही important है, but study center वाले में थोड़ा खास ध्यान रखना, बेसिक डेटेल वाला भी चेंज नहीं हो सकता, बेसिक डेटेल वाला भी, ठीक है, अब अगर हम बात करें basic detail के बारे में, सो basic detail एमारा, थी सर्चेंस के अंदर divide किया गया है, तीन सेक्शन के आपको बखेर है, ठीक है, पहला है आपको basic detail नाम आपना डलना, इसमा अपना father name सेलेक्ट किया सपोज अगर आपने अधार काट सेलेक्ट किया तो उस पर जो अधार काट पर जो एड्रेस है वो डालना है अपने ठीक है उसका डोक्यमेंट आगे अपलोड के लिए आएगा तो ध्यान रखना पिर है तीसरा अधर इंफ्रोमेशन यह अधर के अंदर आपकी दिटेल होगी आपके कौन से लेंग्वेज वगरा में है फिर इसके बाद है आपको जैसी आप यहां पोचेंगे तो आपको फार्दस नेम ठीक है फिल करना है फार्दस नेम मदर्स नेम डेट अब बर्थ ठीक है वैलेड मोबाइल नंबर और इमेल आईडी यह थोड़ा दिटेल नहीं होती है यह दिटेल छेंज नहीं होगी आपकी एक बार आपने फिल कर दी तो फिल कर दी फिर जिस भी चीज को आपको छेंज करना होगा पैसे दीने पडेंगे टाइम भी लगेगा डबल नुकसान हो जाएगा आप का ठीक है उसके बाद आपको simply click करना है वह valid email id, दोन अबर आपका mail OTP आएगा, डाल के आपको submit कर देना है, और जैसे ही आप submit करेंगे, तो आप आगे पोच जाएगे, ठीक है, जैसे ही आप OTP generate पर करेंगे, तो आपके नंबर पर simple सी वात है, OTP आजाएगा, आप डालेंगे, ठीक है, यह valid हो जाएगा, जैसे यह validation आपके complete हो जाएगी, ठीक है, अब यह जो detail आपने डाली है, यह आप change नहीं कर सकते, और फिर आपने यह detail correct करके, यह category अगरा select करनी है, ठीक है, उसके बाद जो आपका other information वाला tab है, इसके अंदर आपको upload करनी है, copy, photocopy, identity proof, document, ठीक है, और other document, other document माँ आपका passport size photo आ गया, आपका signature आ गया, अब अगर 12 वी की भर रहे हैं, तो 10 वी की mark sheet आ गया, 10 की भर रहे हैं, तो उसका supporting documents हो गए, यह सब आपको यहाँ पर डालने होंगे, जितने भी certificate यहाँ पर लिखे हैं, जो जो आप select करते हैं, finally, fill optional detail, जैसे आप fill अपनी optional detail, फिल कर लिखते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको select subject का option आएगा, मुलब next step जो आएगा, वो आपको subject selection का आएगा, जैसे आप select, यह अपने subject, 5 subject select कर लेते हैं, 5 subject select करने के बाद, आपका सीधा option आएगा, आपका study center का, आपको 3 preference अपनी select करने पड़ती है, ध्यान से करना, जो भी नजदिक हो आपके, फिर क्या होगा, आपको अपना review form करना होगा, आपने सबध्या, फिर आपको review करना होगा, सईसे check कर लेना, कुछ भी गड़बना हो, 2-3 बार अराम से check करना, कोई ऐसी जल्दवाजी इतनी भागा दोड़ी किसी की चीज की नहीं है, फिर if the form fill is completed and is found, अगर वो पता चलता है, आप कोई दिक्कत नहीं है, आपने payment करनी है, आपने payment करनी है, 2-3 बार अराम से check कर लेना, किसी भी चीज की जल्दवाजी नहीं है, कहीं वागना दोड़ना नहीं है, इतनी दिर में कुछ नहीं हो जाएगा, ठीक है, जैसी आप payment करेंगे, वो approved हो जाएगी payment gateway से, और आपके पास आपका reference number आजाएगा, reference number आपका, reference number आपका आजाएगा, ठीक है, reference number जैसी आजाएगा, आगेगा procedure start हो जाएगा, confirm होने के लिए, तो इसमें मैंना आपको step by step, उसके अंदर जो step by step, steps होते हैं, कैसे लेने पड़ते हैं, क्या चीज होते हैं, क्या important होता है, क्या नहीं होता, सब कुछ, सारी चीज़े मैंने बताने की, पूरी कोशिश करी है, आपको समझ में आई होगी, इसके अलावा, कैसे आप खुछ से अपना form फिल कर सकते हैं, इससे related भी हमने ओल्रेडी वीडियो बनाई हुई है, आप जाकर हमारे चैनल पर चेक कर सकते हैं, नीचे लिंक दे दूगा मैं, साथ साथ इसके related आपको कोई भी doubt आता है, कुछ भी ऐसा कि समझ नहीं आया सर के, फिर भी अगर कोई issue होता, तो नीचे मैं number दे दूगा, आप call कीजे, मैं आपकी पूरी help करूँगा इस बारे में, सो चलिए-चलते हैं, मिलते हैं किसी next video में, किसी next topic के साथ, तब तक के लिए keep studying, apply study, thank you,